नमस्कार दोस्तों, मैं रजत आपका IAS PCS By Exampur पर हार्दिक स्वागत करता हूं। सो बेसिकली आप में से सभी लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की आगामी जो भर्ती परीक्षा है उस सभी के लिए तैयारी कर रहे होंगे। जाहिर सी बात है आपके मन में उसको लेकर कुछ न कुछ एक रोचक प्रश्न भी निकल कर आते होंगे कि पेपर तो हम देने जा रहे हैं, बट इस नौकरी के बाद में हमको मिलने वाला वेतन क्या होगा, कितना वेतन स्ट्रक्चर है। तो कई लोगों के दिमाग में बहुत कुछ अलग भरा हुआ होता है, अच्छा गाड़ी घोड़ा बंगला, ठीक है, तो वेतन भी बहुत अच्छा होगा। लेकिन ऐसा नहीं है। वेतन कई दफ़ा अगर आप देखेंगे तो बहुत अजीब सी स्थिति देखने को मिलती है। जैसे कि आर्मी जो मैं जो मेडिकल जो होते हैं, मतलब मेडिकल जो ऑफिसर्स होते हैं एमबीएस वाले, तो कहा जाता है कि एएफएमसी के डॉक्टर को मिलने वाला वेतन और एक आईएएस ऑफिसर को मिलने वाले वेतन में डॉक्टर्स को वेतन ज़्यादा मिलता है शुरुआत में। तो कई सारे ऐसे प्रश्न आपके दिमाग में ज़रूर आते होंगे, तो उन प्रश्नों को विराम देते हैं पूरी तरह से। और आज दरअसल में इसी पे सैलरी स्ट्रक्चर को लेकर बात करते हैं। यूपीपीसीएस का एग्जाम <clears throat> बहुत सारे पद इसके अंदर होते हैं। जनरलाइज तौर पर अगर आप देखें तो स्नातक की योग्यता के साथ में इन पदों के ऊपर भर्ती की शुरुआत होती है, लेकिन कुछ कुछ विशिष्ट पद भी शामिल होते हैं, जैसे कि आपका एजुकेशन डिपार्टमेंट से जुड़ा हुआ पद, ठीक है, जिसमें डिस्ट्रिक्ट बेसिक शिक्षा अधिकारी है, डीआईएस वगैरह के पद हैं। उसके लिए आपको क्या चाहिए, उसके लिए मास्टर डिग्री चाहिए, ठीक है। उसी क्रम में लॉ की डिग्री आपको <clears throat> सब रजिस्ट्रार वगैरह के लिए चाहिए। उसी क्रम में आपको अलग-अलग सोशल साइंस में जैसे सोशल वर्क हो, सोशियोलॉजी हो, तो कई सारी ऐसी वैकेंसीज हैं जो कि आपकी सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के जो इम्प्लीमेंटिंग ऑफिसर हैं उनकी डायरेक्टली होती हैं। तो ऐसे में उनमें भी आपको अलग-अलग जो है <clears throat> योग्यताएं चाहती होती हैं। लेकिन अगर आप वेतन स्ट्रक्चर को लेकर बात करें तो वेतन का जो स्ट्रक्चर है वो सिर्फ तीन ही में डिवाइड हो जाता है, छियालीस सौ पे बैंड, अड़तालीस सौ पे बैंड और चौवन सौ ग्रेड पे, ठीक है। अब ये जो ग्रेड पे होता है, ये ग्रेड पे का जो स्ट्रक्चर है वही आपके संपूर्ण वेतन को तय करता है। इसके अलग-अलग लेवल मौजूद होते हैं। और अगर आप वेतन को लेकर बात करें तो एक फर्क जान लीजिएगा, वेतन और मूल वेतन उन दोनों में फर्क है। क्या वेतन में आपका डीएनएस अलाउंस हो, महंगाई भत्ता वगैरह, एचआरए, बाकी जो आपको सुविधाएं भत्ते वगैरह दिए जाते हैं उन सभी को जोड़कर वेतन बनता है, जबकि मूल वेतन इन सभी से अलग होता है। मतलब कि उसमें ना आपका एचआरए होगा ना डीए होगा, ठीक है, महंगाई भत्ता शामिल नहीं होगा। तो ये बेसिकली <clears throat> वेतन का आपका स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है। अब एक अफसर को, ठीक है, पीसीएस ऑफिसर्स को बहुत सारी चीजें उपलब्ध होती हैं, मुफ्त आवास जैसी व्यवस्था, ठीक है, चिकित्सा व्यय, फोन बिल की आपूर्ति वगैरह, ये सारी चीजें उपलब्ध होती हैं। और ऐसा नहीं है कि सब इन्हीं को मिलती हैं, बहुत सारे आपके जो छोटे स्तर के जो कर्मचारी हैं उनको भी मिलती है, बस अंतर इतना है उनको आवास की जगह मिलता है एचआरए, ठीक है, जिसकी बहुत सारी शर्तें हैं, लेकिन अगर देखा जाए बनस्पत तो अफसरों को मिलने वाली जो सुविधाएँ हैं वो ज़्यादा हैं और देखा जाए तो बहुत ज़्यादा हैं। वही लाभ लश्कर गाड़ी घोड़ा वाला हालात, ठीक है, पहले घोड़े हुआ करते थे, आज गाड़ियाँ उपलब्ध होती हैं। अब स्ट्रक्चर को लेकर बात करें तो यहाँ पर तीन स्ट्रक्चर में आपकी चीज़ें डिफाइन हो जाती हैं। तीन स्ट्रक्चर क्या क्या है? पहला स्ट्रक्चर को लेकर बात करें तो पीसीएस में जो आपके संयुक्त राज्य और उच्च अधीनस्थ सेवाएँ, वो दो उसमें डिवाइड होती हैं। पहला जो सीनियर पे स्केल है, जो कि छियालीस सौ <clears throat> पे बैंड, जो सॉरी जूनियर जो स्केल पे बैंड है वो छियालीस सौ ग्रेड पे का होगा, और साथ ही साथ में उसमें मिलने वाला जो वेतन है वो आपका मूल वेतन जो है वो आपको तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ के बीच में जो भी आपका बनेगा अलग अलग पदों के हिसाब से, अलग अलग उसमें क्रमानुसार जो भी भत्ता वगैरह होते हैं ऐड होते जाते हैं। उसी क्रम में senior time scale payment जो कि चौवन सौ ग्रेड पे से होता है और वो पंद्रह हज़ार छह सौ से लेकर उनतालीस हज़ार एक सौ के बैंड, ये स्ट्रक्चर होता है कि इतने से इतने के बीच में मिलने वाला, ठीक। उसी क्रम में सहायक वन संरक्षक, ठीक है, आप में से जो लोग जिनका स्नातक विज्ञान विषयों से है वो फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए भी एलिजिबल होते हैं, जस्ट लाइक आप यूपीएससी में फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए एलिजिबल होते हैं, इसको आईएफएस इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज के नाम से जाना जाता है। तो इनको मिलने वाला जो स्ट्रक्चर है वो है पंद्रह हजार छह सौ से उनतालीस हजार एक सौ, किसके लिए? आपके सहायक वन संरक्षक के लिए, ठीक है, असिस्टेंट फॉरेस्ट कंजर्वेटर के लिए। और ग्रेड पे इनका क्या रहता है, चौवन सौ, और जो वेतन स्तर है वो लेवल टेन उसको बोला जाता है। उसी क्रम में रेंज वन अधिकारी वो तिरानवे सौ से चौंतीस हजार आठ सौ की छोटा पद है, तो इसको इनका जो वेतन स्ट्रक्चर है वो अड़तालीस सौ पे बैंड का और लेवल एट का पे इनको मिलता है। तो ये ग्रेड पे के स्ट्रक्चर है, ठीक है। जाहिर सी बात है जिसका जितना ज्यादा ग्रेड पे उसको मिलने वाला उतना ज्यादा वेतन, ठीक है। तो ये पीसीएस में बेसिकली तीन मेजरली है जहां पर आपको एक डिस्प्यूट क्रिएट होता है, ठीक है। ये तीन ही है पीसीएस में आपकी लोअर <clears throat> जो आपकी सेवाएं जो आ जाती हैं जिसमें संयुक्त राज्य और अधीनस्थ सेवाएं, मतलब के बड़े स्तर के अफसर एसडीएम वगैरह हैं। फिर उसके अलावा कई सारे होते हैं कि ये कार्यक्रम अधिकारी हैं, ये इस प्रकार के अधिकारी हैं, तो वो जूनियर सीनियर में इस तरह से डिवाइड आपके हो जाते हैं। चलिए नेक्स्ट उस पर आते हैं। अब ये वेतन ऐसा नहीं है कि हमेशा ही आपको इस तरह इतना ही वेतन मिलेगा, हर समय के अनुसार आपका वेतन बढ़ता भी जाता है, आपकी सैलरी में इंक्रीजमेंट इजाफा भी होता जाता है। ठीक वैसे जैसे कि आप सिविल सर्विसेज यूपीएससी के लिए जब आप देखते होंगे तो आप हमेशा पढ़ते होंगे कि <clears throat> एक आईएएस ऑफिसर का सपना होता है कैब सेक बनने का, कैबिनेट सेक्रेटरी बनने का, ठीक है। तो क्या कैब सेक को मिलने वाला जो वेतन है और जो शुरुआती दौर में एज अ कलेक्टर कहीं पोस्टेड हैं या फिर जो है जॉइंट सेक्रेटरी के तौर पर पोस्टेड है, उनका वेतन सेम होगा? नहीं होगा भाई। जब ऊंचा रुतबा है दैट मीन्स कि उनको मिलने वाली जो सैलरी का स्ट्रक्चर होगा वो भी बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। तो इसी क्रम में पीसीएस अधिकारियों का भी शुरुआत से अगर देखें तो जूनियर टाइम स्केल में जो कि प्रारंभिक स्तर है, जब आप ज्वाइनिंग लेंगे, ठीक है, जब आपका प्रोबेशन पीरियड होने के बाद में आपकी नौकरी शुरुआत होगी, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि आपको सैलरी जो है ट्रेनिंग में नहीं मिलती, ट्रेनिंग के दौरान भी आपको सैलरी दी जाती है एक भत्ते के तौर पर, ठीक है।
तो उस समय पर लेवल टेन से आपकी शुरुआत होगी और छप्पन हज़ार एक सौ से लेकर एक लाख बत्तीस हज़ार तक के बीच का मतलब जो कंपेरेटिवली आपका वेतन जिसमें इसमें सब शामिल हो जाएगा। आपको <clears throat> महँगाई भत्ता है, ठीक है, आपका ट्रैवल का है, ठीक है, उसके अलावा आपको जो फ़ोन के बिल वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आपकी ऐड हो जाती हैं, ठीक है। उसके अलावा आधिकारिक उद्देश्यों के लिए जो मिलता है। सीनियर टाइम स्केल ये पाँचवें साल पर आपको लगेगा और वेतन स्तर आपका हो जाएगा इलेवन और सड़सठ हज़ार सात सौ से एक लाख साठ हज़ार के बीच में। जूनियर प्रशासनिक ग्रेड में आठवें साल होते ही आपके अठहत्तर हज़ार आठ सौ से एक लाख इक्यानवे हज़ार पाँच सौ का स्केल, इसे लेवल ट्वेल्व में। चयन ग्रेड बारहवां साल ग्यारह एक लाख अठारह हज़ार पाँच सौ से दो लाख चौदह हज़ार एक सौ। उसी क्रम में सुपर टाइम स्केल सोलहवां साल जो आपका है, ठीक है, वो एक लाख इकतीस हज़ार सौ से दो लाख सोलह हज़ार छह सौ, मतलब थर्टीन ए का वेतन स्तर आपका होता है। उसी क्रम में वरिष्ठ प्रशासनिक ग्रेड जो आपका बीसवां साल होगा उसमें एक लाख चवालीस हज़ार दो सौ से दो लाख अठारह हज़ार दो सौ के बीच का लेवल फोर्टीन, और उच्च प्रशासनिक ग्रेड में आपका सत्ताईसवां साल जो कि एक लाख बयासी हज़ार दो सौ से दो लाख चौबीस हज़ार सौ, मतलब कि लेवल फिफ्टीन पर आपका जाके रुकता है, ठीक है। तो ये आपके बेसिकली वेतन के स्ट्रक्चर आपके रहते हैं, मतलब आपको मिलने वाली जो सुविधाएँ हैं, ठीक है। इन सुविधाओं के अलावा <clears throat> फोन बिल की आपूर्ति हो, चिकित्सा का आपका खर्चा हो, आधिकारिक कार्यों के लिए मिलने वाला वाहन है, मुफ्त आवास है, महँगाई भत्ता है, और आप अगर हायर स्टडीज के लिए जाते हैं तो उसके लिए छुट्टी भी मिलती है। और अगर आप सिविल के लिए हैं, मान लेते हैं यूपीएससी का आप जिक्र करते हैं, तो यूपीएससी में तो हायर स्टडीज के लिए छुट्टी के साथ साथ में बहुत अच्छे संस्थानों में सरकार की तरफ से पैसा भी खर्च किया जाता है। कई सारे प्रोग्राम्स हैं जो एमआईटी के अंदर होते हैं और एमआईटी का बहुत अच्छा खासा ट्यूशन फीस है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वहन करती है, ऐसे स्टेट में भी आपका रहता है, ठीक है। तो ये बेसिकली आपके स्ट्रक्चर की, ठीक है। तो आपका <clears throat> पीसीएस अधिकारी बनने का जो सपना है, उस सपने में जो कई दफ़ा आपके सवाल, जैसे कई दफ़ा होता क्या है कि हम सपना पूरा होने से पहले ही बहुत कुछ सोचते हैं, देखते हैं, दिमाग में आता है, तो उन सब के सवालों का जो हल है वो वेरीफाइड होना चाहिए, ठीक है। वेरीफाइड होना इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर जनरली पूछ लिया जाए आपसे कि साहब तैयारी तो कर रहे हो, बताओ ग्रेड पे इसका कितना है, तो आप क्या बताएँगे? हुँ? तो ये ग्रेड पे का स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए। पता चला आपके दिमाग में कुछ और ही ग्रेड पे चल रहा है, आपने सुना कि अच्छा बयालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी तो जनरली थी, ठीक है, या इनका जो है <clears throat> अट्ठाईस सौ ग्रेड पे वाला था तो इनका तो बहुत ज़्यादा होगा, कहीं दस गुना ज़्यादा आप पता चले वहाँ पे बोल दिए कि सर इनका आठ हज़ार ग्रेड पे होगा। ऐसा थोड़ा ना होता है। ग्रेड पे के स्ट्रक्चर आपको पता होना ज़रूरी है, किस किस के कितने कितने क्या क्या स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो आज का जो आपका सेशन था ये वो इस बात को लेकर था कि अधिकारी बनने का जो आपका सपना है, उस सपने के दौरान आप पहले से भी कुछ जो सपने देखते हैं उनको भी वेरीफाइड ज़रूर कर लें कि कितना स्ट्रक्चर है, कितना वेतन मिलता है, ठीक है। तो कई दफ़ा सपने देखने के साथ साथ उनका वेरिफिकेशन होना ज़रूरी है और उसी वेरिफिकेशन के स्ट्रक्चर में आपको जानना ज़रूरी है कि जिस परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं उस परीक्षा को पास करने के उपरांत आपके हाथ में जो सैलरी आएगी, जो वेतन आपको मिलने वाला है, वो वेतन कितना होगा, ठीक है। तो आज के सेशन के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद। साथ ही साथ में DASTAK आपकी सपनों को साकार करने का IAS PCS By Exampur की तरफ से कोर्स लॉन्च किया गया यूपी पीसीएस प्रीलिम्स के लिए, ठीक है। तो उसके साथ में ज़रूर जुड़ें क्योंकि वो है एकदम से कैशबैक, मतलब कि अगर आपको कराए हुए प्रश्नों में से अगर नहीं आता है देन कैशबैक वापस किया जाएगा फीस समेत। ऐसे स्ट्रक्चर कहीं पर मौजूद नहीं है और ना कहीं बोले जाते हैं, ठीक है। तो हम जो एक गारंटीड आप लोगों के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, मतलब हम लोगों को कराना है, बाकी आपकी भी जिम्मेदारी है कि आपको करके आना है। अब पता चले आप करके नहीं आए और आके बोले सर हमारा नहीं हुआ, तो ये आपकी गलती होगी, ठीक है। तो इस बैच के प्रमोशन क्लासेस आपके चल रहे हैं, मतलब आपके सॉरी डेमो क्लासेस आपके चल रहे हैं, तो उन डेमो क्लासेस से ज़रूर जुड़िएगा। शाम चार बजे से रात ग्यारह बजे तक रेगुलरली आपके डेमो क्लासेस हैं, ठीक है। उसके अलावा अभी इस वीक के वीक आपका ऑफर चल रहा है, दैट मीन फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है, तो ओवरऑल आपको जो है जो कोर्सेज है वो फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेंगे, चाहे आप कंबाइंड लेना चाहते हैं NCERT प्लस यूपीपीसीएस या सिर्फ यूपीपीसीएस का लेना चाहते हैं, तो इस ऑफर को ग्रैब करने के लिए पीसीएस फिफ्टी कोड का इस्तेमाल जरूर करें, ठीक है। तो इस सेशन के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।